हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बैसाख महीने की कृष्ण पक्ष की सकट चतुर्थी आती है, उसकी कथा सुनाती हूँ। एक बूढ़ी माँ थी और एक बेटा था। बूढ़ी माँ जो है सकट चौथ का व्रत किया करती थी और बेटा मतलब काम किया करता था घर में छोटा मोटा। तो सकट चौथ में वो क्या करती थी, पांच लड्डू बनाती थी, एक गाय को खिलाती थी, एक चौथ माता के लिए रखती थी, एक गणेश जी की और एक खुद एक अपने बेटे को दे देती थी। इस तरह वो पूजा किया करती थी। एक दिन बेटा जो है बगल में पड़ोसन के घर गया तो पड़ोसन ने उस बच्चे को भड़का दिया कि तेरी माँ लड्डू बनाती है, खूब सारे बनाती है पर तुझको तो एक देती है। लड़का बहकावे में आ गया, अपनी माँ से लड़ने लगा कि माँ तू तो इतना सारे लड्डू बनाती है, मुझे तो सिर्फ एक ही लड्डू देती है और तू उन लड्डुओं का क्या करती है। तो बूढ़ी माँ बोली, मैं तो पांच ही लड्डू बनाती बेटा, एक चौथ माता का, एक गणेश जी का, एक गाय का, एक अपना, एक तेरा। तुझे विश्वास नहीं है तो मैं क्या करूँ। तो लड़का गुस्से में बोला, मैं घर छोड़कर जा रहा हूँ। तो बूढ़ी माँ बोली, तू घर छोड़कर जा रहा है तो ये चौथ माता का प्रसाद ले जा, रास्ते में जो भी परेशानी होए तो इस प्रसाद को देखकर तू बोल देना तो तेरी परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। ठीक ऐसे ही बेटे ने करा। बेटा घर से निकल गया गुस्से में और प्रसाद लेकर चल दिया। रास्ते में एक नदी पड़ी तो उसको नदी पार करनी थी, तो उसने उस प्रसाद से बोला कि नदी का रास्ता बना दो, मैं रास्ते से उस पार जाना चाहता हूँ। नदी ने रास्ता बना दिया। आगे गंभीर मतलब बहुत घना जंगल जंगल मिला उसको, तो उसने प्रसाद लेकर बोला हाथ में कि हे चौथ माता आप रास्ता बना दें। तो जंगल का रास्ता भी साफ हो गया, लड़का निकल गया। ऐसे निकलते निकलते वो एक गांव में पहुंचा। वहाँ देखता है एक बुढ़िया जो है खाना बना रही है और रोती जा रही है, खाना बना रही है और रोती जा रही है। तो उस लड़के ने पूछा, माँ आप क्यों रो रही हो? तो उसने कहा, आज मैं इस गांव में एक बच्चे की बलि दी जाती है और आज मेरे बच्चे की बलि देगा राजा, इसलिए मैं रो रही हूँ। तो लड़के ने कहा कि माँ बस इतनी सी बात है, तू ऐसा कर मुझे खाना खिला दे, तेरे बेटे की जगह मैं चला जाऊँगा जब राजा बुलाएगा बलि के लिए। तो उस बुढ़िया माँ ने उसको खाना खिलाया भरपेट, फिर वो ठीक ही लड़का जो है बलि के लिए चला गया। और अलाप वहाँ पर मतलब लकड़ी का एक चूल्हा टाइप का अलाप जलता है, वहाँ उसके अंदर बैठ गया वो और मतलब एक लोटा लिया उसने और चौथ माता का प्रसाद हाथ में लेकर बैठ गया। सुबह देखते क्या है, वो बेटा जला ही नहीं, मतलब जो आदमी था वो जला ही नहीं। तो राजा ने मतलब दूर दूर जगह में बात पहुंच गई कि अरे एक आदमी आया है वो उसके अंदर जला नहीं। राजा बोला ऐसा कैसे हो सकता है, अलाप में तो मतलब वो जलकर मर जाना चाहिए, अग्नि इतनी तेज होती है। राजा बोला मैं खुद देखूंगा जाके। <coughs> तो राजा वहाँ देखने गया तो राजा देखकर आश्चर्यचकित हो गया। तो उसने पूछा तुम ऐसा कैसे हुआ? तो उसने कहा इसलिए हुआ क्योंकि मेरी माँ चौथ का व्रत रखती है। राजा बोला ऐसा हो ही नहीं सकता, अगर तुम्हारी चौथ माता में इतनी शक्ति है तो तुम मेरा मतलब अपना परीक्षा दो। तो राजा ने दो घोड़े मंगवाए, एक पर खुद बैठा, दूसरे घोड़े में उसको बांध दिया रस्सी से। बोला अब तेरी चौथ माता में इतनी शक्ति है तो तेरी चौथ माता इस जंजीर से तुझे खोल कर दिखाएं। तो मतलब उस लड़के ने ऐसा ही किया, चौथ माता से प्रार्थना करी और राजा ने इधर जंजीरों से बंधवा दिया उस घोड़े के साथ। देखता क्या राजा कि वो जंजीरों से खुल गया। राजा को अपनी गलती का एहसास हुआ तो उसने राजा ने कहा कि तेरी माता कौन सा व्रत रखती है? तो उस लड़के ने कहा कि मेरी माता तो चौथ का व्रत रखती है, उन्हीं के प्रभाव से ये सब हुआ है। तो राजा ने पूरे गांव में ढिंढोरा पिटवा दिया कि आज से इस चौथ का व्रत सभी लोग रहेंगे, सुहागने भी रहेंगी और जो कुंवारी लड़कियां वो भी रहेंगी। इससे घर में सुख समृद्धि आएगी और सब लोग रहेंगे। और दूर दूर तक ढिंडोरा पिट गया, राजा खुद भी रहने लगा। इधर राजा ने अपनी बेटी का विवाह उस लड़के के साथ कर दिया। लड़का खुशी खुशी अपने गांव लौटा। गांव में पूरे में मतलब खुशखबरी पहुंच गई, ये बूढ़ी माई तेरा बेटा लौट आया है। तो बूढ़ी माँ बोली, मेरा बेटा लौट लौट के क्यों आएगा, मेरा बेटा तो गुस्से में घर से गया है। बोला, नहीं माँ, तेरा बेटा लौट आया है, बहू के साथ आया है। फिर बहू बेटे को देखकर बूढ़ी माँ बहुत खुशी हुई और चौथ माता को उसने धन्यवाद दिया कि हे माँ, मैं आपका व्रत हमेशा ऐसे ही रखूंगी, मेरा घर परिवार और मेरे बच्चे और बेटे बहू को खुश रखना और जीवन में तरक्की करते रहे मेरे बेटे बहू। मतलब जो भी इस कथा को सुनता है उसके घर में भी सुख समृद्धि आती है, जो पढ़ता है उसको भी सुख समृद्धि और अखंड पुण्य की प्राप्ति होती है।